आज हम Time and work के बारे में कुछ बेसिक आपको बात बता रहे हैं। समझिए कि चैप्टर ही आपको शुरू कर रहे हैं। इसका वीडियो पार्ट बाय पार्ट हम आपको भेज रहे हैं, जैसे पार्ट वन हम भेज रहे हैं। तो इसमें आपको सबसे पहले यह सिखा रहे हैं कि दो टाइम को कैसे आपस में जोड़ते हैं। इस चैप्टर में एक आदमी काम को पाँच दिन में करता है, एक आदमी दस दिन में, तो दोनों मिलकर पंद्रह दिन नहीं होता है, सब कुछ उल्टा पुल्टा होता है। इसलिए कि यह चैप्टर का नाम है समय और कार्य, लेकिन क्वेश्चन जो है समय से एक भी क्वेश्चन नहीं बनता है, पूरा का पूरा क्वेश्चन बनता है कार्य से। पूरे चैप्टर का एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो समय से बनता हो, सारा क्वेश्चन कार्य से बनता है। तो पहला स्टेप में यह सिखा रहे हैं कि दो समय को आपस में कैसे मिलाया जाता है, जोड़ा जाता है। जैसे मान लीजिए कि एक मजदूर है, यह दीवार को 20 दिन में पूरा बना सकता है। एक और मजदूर लगा दिया जाता है, इसी तरह का एक और मजदूर लगा दिया जाता है। ये मान लीजिए कि इधर से काम शुरू करता है। यह दीवार को बनाने में मान लीजिए कि इसको 30 दिन लगता है, इसको लगता है 30 दिन। तो बताइए दोनों मिल करके दीवार को कितना दिन में बना देगा? बीस तीस पचास दिन? नहीं, जब दोनों मिलेगा तो काम और जल्दी ना हो जाएगा, कम ही दिन में काम खत्म हो जाएगा। तो यही यह चैप्टर जो है समय से नहीं बनता है, कार्य से बनता है। तो दो समय को आपस में पहला हम इस वीडियो में दो समय को आपस में मिलाना हम आपको सिखा रहे हैं। तो देखा जाए, ए किसी कार्य को 20 दिन में करता है, बी वही कार्य को 30 दिन में करता है। तो बोला गया कि दोनों मिल करके कितने दिनों में करेगा। तो जहां पर बात जोड़ने की है, दोनों मिल करके, तो जाहिर है कि दोनों को जोड़ना पड़ेगा। तो जहां पर जोड़ने वाली बात है वहां पर ऊपर में गुना कर दीजिएगा और नीचे में जोड़ दीजिएगा। बीस और तीस कितना, पचास। कैलकुलेशन करिएगा तो आंसर आ जाएगा आपको बारह दिन। यानी ए और बी मिल करके पूरा काम को बारह दिन में कर देगा। तो कभी भी दो समय को जोड़ने वाली बात आ जाए तो ऊपर में गुना करके नीचे जोड़ दीजिएगा। और अगले वीडियो में हम बताएंगे घटाने के लिए, जब बात घटाने की हो तो ऊपर में गुना करके नीचे घटा देते हैं, जो अगले वीडियो में बताएंगे। इस वीडियो में सिर्फ जोड़ने की बात बता रहे हैं, कैसे कैसे आपको जोड़ना है इसको देख लीजिए। ए किसी काम को बीस दिन में करता है, बी और सी मिल करके तीस दिन में करता है, तो तीनों मिल करके एक बार ए का दिया है आपको ट्वेंटी डेज, उसके बाद आपको फिर बी प्लस सी का दिया है थर्टी डेज। अब बोला गया है कि दोनों मिल करके, तो यहाँ पर जब जोड़िएगा तो ये हो जाएगा A plus B plus C, यानी तीनों मिल करके काम को कितना दिन में करेगा। तो तीनों मिल करके बात जोड़ने वाला है, तो यही दोनों को आपको जोड़ना पड़ेगा। तो समय सीधा नहीं जुड़ता है, समय ऐसे जुड़ेगा, बीस गुना तीस बटा में पचास, और आंसर हो गया आपको बारह दिन।
कभी भी कहीं भी दो समय को जोड़ना रहे तो ऊपर में गुना कर दीजिए, नीचे में जोड़ दीजिए। और देखा जाए, बोला गया है कि ए और बी आपको 20 दिन में, सी और डी 30 दिन में, तो चारों मिल करके कितना दिन में, तो फिर बात जोड़ने वाला है, तो जोड़ने वाला है तो वहीं ऊपर में गुना कर दीजिए और नीचे में जोड़ दीजिए। 20 गुना तीस बटा पचास, आंसर आ गया 12 दिन। कहीं भी जोड़ना पड़ जाए, कहीं भी दो समय को जोड़ना है तो ऊपर में गुना करके नीचे में जोड़ दीजिए। और देखा जाए, ए आधा काम 5 दिन में करता है तो ए पूरा काम करेगा कितने दिनों में, 10 दिनों में। हमेशा पूरा पर निकालिएगा। बी एक तिहाई काम 15 दिन में करता है तो पूरा काम तीन गुना पाँच पंद्रह दिन में करेगा। अब बोला गया है कि बताइए दोनों मिल करके काम कितना दिन में करेगा, तो फिर बात आ गया जोड़ने वाला, तो ऊपर में दोनों को गुना कर दीजिए और नीचे में जोड़ दीजिए। डेढ़ सौ पच्चीस से छः बार कटेगा और आंसर हो जाएगा छः दिन। कहीं भी दो समय को जोड़ना है तो ऊपर में गुना कर दीजिए, नीचे में जोड़ दीजिए। और देखा जाए, बोला गया है कि ए दो बटा पाँच कार्य दस दिन में करता है, तो पूरा पहले पता कर लीजिए, ऊपर ऊपर कटाइएगा, दो से ही कटेगा पांच बार, क्रॉस गुना होगा, यानी ये पूरा काम को करेगा पच्चीस दिन में। उसी प्रकार बी तीन चौथाई काम पंद्रह दिन में करता है, तो तीन से कटाइए पाँच और चार से गुना करिए, यानी पूरा काम को ही करेगा बीस दिन में। अब बोला गया है कि दोनों मिलकर, यानी दोनों मिलकर, तो फिर हो गया मिलाने वाली बात यानी जोड़ने वाली, तो समय सीधा नहीं जोड़ता है, ऊपर में गुना कर दीजिए और नीचे में जोड़ दीजिए, बीस और पच्चीस कितना, पैंतालीस, यानी दोनों मिल करके पूरा काम को, पूरा काम को इतना गुना इतना, यानी बीस गुना पच्चीस बटा पैंतालीस दिन में कर देगा। लेकिन हमको पूरा नहीं बताना है, हमको बताना है कि नौ बटा दस कार्य कितना दिन में करेगा, तो इसमें नौ बटा दस से गुना कर दीजिए। तो आइए कैलकुलेशन करते हैं, इससे ही कट जाएगा आपको दो बार, इससे कट जाएगा पाँच बार, पाँच से कट जाएगा पाँच बार, और आंसर हो गया आपको दस दिन, यानी दोनों मिल करके नौ बटा दस काम को दस दिन में कर देगा। आगे देखा जाए, जैसे अगला क्वेश्चन देखिए सिक्स नंबर, कोई चीज परसेंट में लिखा हुआ है तो टोटल होता है हंड्रेड परसेंट, सौ परसेंट, पूरा काम मतलब सौ परसेंट। तो चालीस परसेंट काम करता है बीस दिन में, तो पता करिए कि सौ परसेंट काम के दिन में करेगा, तो चालीस का आधा बीस है तो सौ का आधा होगा पचास, यानी यह पूरा काम करने में पचास दिन का समय लेगा। बीस सिक्सटी परसेंट बारह दिन में करता है, साठ परसेंट का मान बारह है तो सौ परसेंट का मान कितना, तो साठ का ही एक बटा पाँच भाग है तो इसका एक बटा पाँच हो जाएगा बीस दिन। यानी अब हमको पता चला कि ये पूरा काम पचास दिन में करेगा और बी पूरा काम बीस दिन में करेगा। अब बोला गया है कि दोनों मिलकर, तो फिर बात आ गया जोड़ने वाला, दोनों मिलकर, तो दोनों मिलकर मतलब जोड़ने वाला बात आ गया। तो हम लोग कैसे जोड़ते हैं, तो ऊपर में गुना कर देते हैं और नीचे में जोड़ देते हैं।
तो दोनों मिल करके काम को इतना दिन में करेगा। लेकिन बोला है कि पचास परसेंट काम कितना दिन में होगा, तो इसका पचास परसेंट भी आपको निकालना पड़ेगा। फिफ्टी परसेंट नहीं कहता तब यही आंसर हो जाता। चलिए इसका कैलकुलेशन कर लिया जाए, तो इससे ही कट जाएगा दो बार, दो से कट जाएगा दस बार, दस से कट जाएगा सात बार, पचास बटा सात मतलब हो गया सात पूर्णांक एक बटा सात दिन। इतना दिन में दोनों मिल के फिफ्टी परसेंट काम कर पाएगा। एक और क्वेश्चन देखा जाए। अब देखिए यदि दो से ज़्यादा आदमी हो जाए, दो से ज़्यादा समय को जोड़ना है, जैसे एक काम को बीस दिन में करता है, बीस तीस दिन में, तीस साठ दिन में, तो यहाँ पर दो समय को नहीं जोड़ना है, दो से ज़्यादा, तीन चार पाँच छः, तो दो से ज़्यादा जोड़ना है तब सबसे अच्छा मेथड ऐसे है। ऊपर में आप एलसीएम ले लीजिए, ऊपर में एलसीएम, तो बीस तीस साठ का एलसीएम हो जाएगा साठ, और नीचे में भाग दे दे करके लिखिएगा, साठ में बीस से भाग दीजिए तीन, साठ में तीस से भाग दीजिए दो, और साठ में साठ से भाग दीजिए एक, तीन दो पाँच एक छः कटाइएगा, तीन दो पाँच एक छः से दस बार कटेगा, यानी तीनों मिल करके पूरा काम को दस दिन में ही खत्म कर देगा। तो दो समय को जोड़ना है तो क्या करना है, ऊपर में गुना करना है, नीचे में जोड़ देना है। दो से ज़्यादा को जोड़ना है तो क्या करना है, ऊपर में एलसीएम और नीचे में भाग दे दे करके लिखिएगा। तो Part वन में हम आपको यह बताए कि दो या दो से अधिक समय को इस चैप्टर में कैसे जोड़ा जाता है। अगले पार्ट में आपको बताएंगे घटाने के लिए, उसके बाद तब जो है फिर टाइप बाय टाइप अगले टाइप जो है शुरुआत हो जाएगा। तो रहने दिया जाए, फिर मिलते हैं अगले पार्ट में। बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा तब तो और अच्छा लगेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।